Hey guys, welcome to my channel, मैं हूँ आपकी फिर्म प्रतीमा बाली और आप सभी का स्वागत है मेरी YouTube चैनल पे दोस्तो अगर आप हवाई जहाँ से सफर कने वाले हैं या फिर कोई ट्रिक प्लान कर रहे हैं तो आपको ये खबर जरूर सुननी चाहिए क्योंकि बीते कुछ दिनों से इंडिको की तीन फ्लाइट की अमर्जेंसी लेंडिंग करवाई गई गई 24, 25 और 26 अक्टूबर को इंडिको की तीन फ्लाइट को टेक अफ जब गुआ उसके बाद सुचना मिली की तकनी की खराबी के चलते जो है फ्लाइट लैंड की जाएगी क्यू हुआ यह सारा मामला में आपको बताती हूँ लेकिन इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब बने ना भूलें दोसों एक्च्वल में प्रॉब्लम यह आई कि जो इंडिको के इंजिन जो ए 320 सीरीज के जो नियो ए 320 नियो सीरीज के जुनके एरक्राफ्ट हैं उनके इंजिन में दिकत आ रही है और खास तोर पर उन इंजिन में दिकत है जो की 3,000 घंटे का जो फ्लाइटाइम दे मैं आपको civil aviation industry के वारे में यह बता दूँ कि जितने भी जो companies हैं उनके पास majorly दो जो ब्रैंड हैं उनके ही जो एरक्राफ्ट हैं एक है Airbus और दुसरा है Boeing maximum जो planes है हमारे पास हमारे देश के पास या फिर बाकी भी majorly यह दो जो company आपका Airbus और Boeing यह ही manufacturer है तो इंडिको के पास जो है वो 250 total planes हैं जिसमें कि एरक्राफ्ट जो यह Airbus के जो aircraft है वो काफी मात्रा में हैं अब प्रॉब्लम आ रही है अब आप सोच सकते हैं वो जो प्रॉब्लम दे रहे हैं और उसी तकनीकी खराबी के चलते तीन बार emergency landing कानी पड़ी अब आप सोच सकते हैं कि हालात कैसे हुए होंगे यात्रियों ने क्या सोच होगा जब बताया गया होगा कि तकनीकी खराबी है तो जब तक वो runway पे वापिस नहीं आ गए तब तक लोगों के बीच में कितना जो है stress और anxiety रही होगी अब सवाल सबसे बड़ा ये है कि इतनी बड़ी जो company है civil aviation की उनको DGCA जो डारेक्टरेट जनरल अफ सिवल अवेशन है ये एक authority है जो civil aviation industry को monitor करती है इन्होंने guidelines इन्हें पहले ही दिये थे जहां इन्हें कुछ महीने पहले guidelines मिल चुके थे कि जो engine 3000 घंटे जो fly कर चुके हैं उन्हें discard किया जाए उनके जगा पे नए जो है engines लगाएं जाएं लेकिन company ने ऐसा नहीं किया जिसका रसल्ट हुआ कि तीन बार बड़े हाथ से होते होते बचे अब सवाल यह है कि इतनी बड़ी company हैं civil aviation से जोड़ी हुई और सुरक्षा के मामले में यह इतनाई जो लापुरवाही जो है वो कैसे कर सकती है हालांकि अगर आप civil aviation companies की माने तो वो कहते हैं कि एक इंजिन से बापिस लैंड क्या जा सकता है जो यात्रियों का जो समय बरबाद हुआ जो उन्हें पैनिक हुआ उसका खम्याजा कौन भूगतेगा अब DGCA ने कड़े निर्देशी ने यह दिये हैं कि 15 दिनों के अंधर यह अपने जो प्राटेंड विटनी के जो यह जो एर जो वाड्या ग्रुप का जो है जो कंपनी है सिविलिवेशन कंपनी उनके पास भी A320 जो नियो इस सीरीज के एरक्राफ्ट हैं और उनसे भी यह कहा गया है कि वो भी जल्दी प्राटेंड विटनी के इंजिन्स को बदलें जो तीन हाजार घंटे फ्लाइ कर चुके दोस्तों एक जो सतर्क नागरिक है वही एक जिम्यदार नागरिक है और वही सुरक्षित नागरिक है इसलिए हमें पूछना जाहिए इन कंपनी से और अगर आप अपनी टिकेट बुक भी कर रहे हैं तो आपको देखना जाहिए आप अपनी एजिन्स से इस बात को पूछे कि आपका टिकेट जो है वो कौन से पेन में हो रहा है, सीरीज क्या है और आगर वो A320 नियो सीरीज है तो आपको इन कंपनी से पूछना चाहिए कि यह जो प्लेन्स हैं, यह मोडिफाइड क्यों नहीं हुए, इनके इंजिन्स कब बदले जाने वाले हैं या फिर आप इन एरक्राफ्ट को ग्राउंड क्यों नहीं करते हैं दोस्तों मेरी चैनल पर आपको अवेरनेस जो है उससे जुड़ी कई और वीडियो मिलते रहेंगे पोस्नल फिनांस पर मैं बहुत सारी जानकारी अपलोड करती रहती हूं तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम पोस्नल फिनांस और जो कॉर्पोरेट अवेरनेस के प्रती कई महत पूरन विश्यों पर चर्चा करते रहिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना नम भूले थैंक्यू सो मच